तो दोस्तों यदि आपने अमेर का नाम सना होगा, अमेर फूट का नाम सना होगा, तो वहाँ की जो elephant ride है, what famous ride है, तो दोस्तों आद मैं आपको बताने वाला हूँ कि वहाँ पर elephant ride होती है, जो hathi वहाँ पर आते हैं, उनका घर जैपूर में कहाँ पर है, जिसे कहते है हाथी ग चैनल सुस्कायब करना है, बैल आइकन दमाना है, तो दोस्तों चलिए दیर किस बात की, चलते हैं हाथि-गाओं के अंदर और मैं आपको बताता हूँ कि, जैपूर का हाथHyजा है, और शुटे चार्जर्य बाइन के लिए, वह है 50 से पर परपर सर्, और भी मैं आपको जो ticket कि जानकारी अभी मैं आपको एक फोटो भी डाल जूँगा उसमें आपको सारी ठीकिट की जानकारी मिल जाएगी और मैं बता देता हूं कि जब आमेर से आप दिल्ली बाइपास में जो रूड मर्ज होती है वहाँ पर जो CISF का ओफीस जैपुर में वहाँ पर यह जो हातिग कर दो है झाल झाल तो दोस्तों जैसे कि अभी मैं आचुका हूँ हाती गाओं के अंदर और आप मेरे पीछे देख रहे होंगे दो हाथी खड़े में इनका नाम रानी इनका नाम चमेली है और मैं बताने वाला हूँ कि कैसे इनको रखा जाता है क्या कि इनका खानपान होता है कैसे इनको ट्रेनिंग यहां पर दी जाती है एक वर आईए बंदा देता हूं मिलवा देता हूं देखिए काफी जो होते हैं इनको प्रॉपर तरीके लिए जाती है ताकि किसी को हाम नहीं करें और देखिए इनको आप बढ़िया इनके साथ यहां पर कर सकते हैं और काफी यह आसाम से और यहां से जुन लेके आये जाते हैं और इनका प्रॉपर तरीके से तो एक काफी बढ़िया बात है कि जैपुर की टूरीजिन को जो बढ़ावा देने में एक एलिफेंट राइड का जो योगदान है वो भी काफी सराली है आप देखिए इंचो और मिल लेते यह तोड़ी सी पीछे घड़ी है यह तोड़ी सी तुलबली है यह चमेली है यह दे तो यह देखिए आप यह अभी मेरे तरफ इसलिए कर रहे है क्योंकि इसको लग रहा है कि मैं इसको कुछ खिलाने वालों पर यह अभी गंद्ने घार है ओल्रेडी देखिए यह है जैपुर का जो हाती गाहों है उसके अंदर का सीन में आपको यह बता रहा हूँ कि देखि अगर आपको एलिफेंट राइड लेनी तो जैपुर में दो अप्शन अवेलेबल है पहला उप्शन है कि आप आमेर जाएगे तो कि 7 से 11 बजे तक वहाँ पर एलिफेंट राइड होती है वो सिर्फ होती है कि आपको हाती लेके जाएगा फोड की नीचे से रूप पर ली जाके छोड़ देगा करीबन 10 मिनिट के वहाँ पर राइड होती है बट अगर आप दो अगर आप आप यहां पर आएगे तो आपको पांची चीशे एक्स्ट्र यहां पर मिलने वाली है आप यह तो दोस्तों जैसे कि आति करने है कि बटाए कि कैसे हाफियों कर रखाना दका ता कैसे अपर ट्रेनिंग यहां पर दी जाती अभी आप मेरे पीचे देख सब्सक्ति कि हाथी खड़ा है और इसका घर में आपको बताने वालाओं क्या-काहिए खाते हैं शुकर के ए जिंदिके हो चाटते हैं हीए भे क्या यह देखे आक अंदर दिखादीजिया कि यह कै के यह पूरा हाथी का घर है ये देख सकते हैं और इखर आई आप लिगिरी कौते हैं आंका also जो खाना इनका वो इस आपनेता हैं दो औरर समार्ट कि आप बताया ओप कि आप बनाप बताता है दो कि यह बेजिए एक यह जेट हाे और एक इसके पीछे अपर होता है तो एक वाड़े में तीन हाठी रखे जाता के दिखिया यह जाद यहांप और जो इनके पीछे हैं उनकी फैमिली रहती है मिलब जो महावत होते हैं पूरा पॉर्पर तरीके से इनका ख्याल अप्रेस रखी जाती है ताकि एंगी जो उम्र है वह काफी लंबी रहे और यह जो जैपूर परियेटन में है वो अथी तरीके से अपना योग्दान दे सके आएक लाओ अब्याहा नेक्टिव ए जिस्टो देख सकते कैसे हाती की जो बॉसिंग को निलाया जा रहा है बड़ीया सा इस्तिनान रेल यहाँ के बड़ीया यह देगे इतने जो केर जो मेंटेनेंस होती है वो बहुत भारी बढ़ती होते हैं कि इतने अच्छा तरीके से इनको यह वाश कर रहे हैं और कितने बड़ी तरीके से आप यहांतियों का ख्याल रखा जाता है बवारी के आप Dakar को यह वारा कि से इनको भारा जाए है यहाम आप यहाम वहाश कर दो कर दो कर दो कि अदोना कर भाराल एंकोव्ध से को तो कर दो उसना chain. झाल झाल कि दोस्तों आने वाले जनों में यहां पर एलिफेंट पोलो है जो जैपूर में वह स्टार्ट किया जाने वाला मेरे पीजे तयारे देख सकते हैं एक यह बनाया गया है मैदान और एक आप मेरे लेफ्ट साइड में देख सकते हैं आप देखिए यह पूरा जो जाली देख रहे हैं इनके बीच में जो एलिफेंट पोलो का है वह विकास क्लिया जाएगा धीरे और आने वाले टाइम में जैपूर में आने वाला परेटक और जैपूर के लोगों के लिए यह बहुत ज जाता है हाती जो है फन एक्विटी जो हाती करते हैं पानी में वह इसी तालाब में करते हैं देख सकते मेरे पीछ आप थोड़ा सा आजएगी आप आप दिखा दीजिए देखिए इतना सुंदर तालाब है कि इस शांती वाली जगह है मैं तो कहता हूं कि जैपूर में आप बहुत सारे लोगों को नहीं पता है दोस्तों आज कि आपको वीडियो बहुत ज्यादा पसंद आई होगी क्योंकि मैंने ऐसी जगह के एक्स्प्लोर किया जिसके बारे में आप बहुत कम जानते होंगे तो अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो आप चैनल सब्सक्राइब करना है और तो मेरी पिछली वीडियो भी देख निए तो मैंने सबवीडियो का लिंक डिसक्रिप्चन बॉक्स में डाल रखाई आप और यदि अभी आपने मुझे ईंस्ट्राग्राम पे फोलो नहीं किया तो इंस्ट्राग्राम का लिंक में अपने description box में दे दूँगा जहां आप जाके मुझे follow कर सकते हैं जो raw footage होती है जो video में और जो video के beside में record करता हूँ जो photos होती है मैं वहाँ पोस्ट करता हूँ तो आप मुझे MISTER underscore underscore J-A-I-P-U-R Mr. Jaipur के नाम से आप मुझे follow कर सकते हैं इसे के साथ आज की video हम समाप्त करते हैं नमस्कार जय है